ऑलवेज वेलकम साथियों, Digital Class Hamesha aapke sath। आज इस वीडियो में जानेंगे दोस्तों stress in uniformly tapering circular bar. देखिए दोस्तों, जैसा आप डायग्राम में देख सकते हैं, ये कोई बार है और इस पर पी लोड लग रहा है इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में इस तरह पी लोड लग रहा है इस पर, इस बार पर। इसमें डायमीटर है इस बार के, ये डी वन, ये डायमीटर डी टू, ये दोनों डायमीटर हैं दोस्तों, जो कि आपको क्रॉस सेक्शन दिखाया गया है इनका इस तरह से है। बीच में पॉइंट पे पी लोड लग रहा है और इस डायमीटर को डी वन और इधर के डायमीटर को डी टू से प्रदर्शित किया गया है दोस्तों। अब इस पर लोड लग रहा है दोस्तों, तो इसमें डिफॉर्मेशन कैसे निकालेंगे, उसे निकालने के लिए दोस्तों हम इस बार के अलग-अलग तीन हिस्से कर देते हैं। जैसे आप राइट हैंड साइड में डायग्राम देख सकते हैं, इसके तीन हिस्से। एक तो ये डायरेक्ट अंदर वाला जो डी टू डायमीटर है, ये तो समझ लो बिल्कुल एक सर्कुलर shaft होगी, लेकिन ऊपर जो ये हिस्सा है ऊपर वाला, ये कलर चेंज कर लेते हैं इसका, इस तरह से ये दोनों हिस्से हैं ऊपर इसके, ये अलग-अलग हिस्से हैं, इनकी डिस्टेंस अलग-अलग मापनी पड़ेगी हमको दोस्तों, क्योंकि हमें इसमें आपको क्रॉस सेक्शन ये डी एक्स है, इधर देखिए यहाँ, यहाँ पर हमको इसका डायमीटर चाहिए, जिस पर भी आप स्टडी कर रहे हैं, जिस पॉइंट पे भी, जिसको हम एक्स डिस्टेंस मान लेते हैं दोस्तों। चलिए इसे साफ कर लेते हैं। जिस भी पॉइंट पर आप स्टडी करना चाहते हैं वहाँ के लिए आप उस डिस्टेंस को एक्स मान सकते हैं। जैसे हमने यहाँ डी एक्स ये मान लिया, इसका जो यहाँ एक्स डिस्टेंस पर डायमीटर है ये डी एक्स है और इसकी डिस्टेंस ये एक्स है। आप चाहें तो इसे कहीं भी पूरे इस क्रॉस सेक्शन एरिया को कहीं भी ले सकते हैं, उसे हमने एक्स मान लिया है। इस पर कैलकुलेशन चल रही है दोस्तों। चलिए अब आगे समझते हैं। इसके लिए हमें देखिए इसकी इतनी तो पता है अपन को कितनी डिस्टेंस है, जैसे अभी बताया था, लेकिन ये ऊपर वाली कितनी है ये हमें पता नहीं है। इसे पता करने के लिए हम इसे कैलकुलेशन से सॉल्व करते हैं दोस्तों। आप ध्यान से सुनते रहें और देखते रहें। इसको साफ कर देते हैं दोस्तों। चलिए वापस आते हैं। अब हम देखते हैं दोस्तों in similar triangle A B C, त्रिभुज ए बी सी से काम चलाते हैं दोस्तों। इसमें ए बी सी कहाँ है, ये ऊपर वाला त्रिभुज बना हुआ है जो, ये आप देख सकते हैं, ये ए बी सी त्रिभुज है। एंड ई बी डी, और दोस्तों ई बी डी ये इसके अंदर छोटा त्रिभुज है जो ए बी डी है। इसे जूम कर लेते हैं। इस तरह से दो त्रिभुज हैं दोस्तों, एक तो ये बड़ा वाला।
और एक जो इसमें अंदर है ई डी बी, इन पर कैलकुलेशन चल रही है दोस्तों। इनमें रेशियो समान होगा क्योंकि ये एक एंगल पर बने हुए हैं दोनों त्रिभुज। अतः इसे साफ कर लेते हैं। अब दोस्तों हम कैलकुलेशन करते हैं in similar triangle A B C and E B D, जो कि रेशियो से लगा लिया हमने लंब बटे आधार बटे लंब, सॉरी अभी बताते हैं इसको। ये दोस्तों ये लंब और ये आधार है इसका, इस पे हम कैलकुलेशन कर रहे हैं। इसे फिर साफ करते हैं। ए सी बटे एल, ए सी आपको पता है दोस्तों, इधर है ए सी बटे एल, अभी डायग्राम में बता दिया आपको। इसी प्रकार इस छोटे त्रिभुज में ई डी बटे एल माइनस एक्स, क्योंकि ये पूरी जो लेंथ है ये एल है और जिस पॉइंट पर हम बात कर रहे हैं इधर से ले रहे हैं इसको एक्स। यही डायग्राम है दोस्तों, मिरर इमेज है इन दोनों की, इस तरह से। ये एक्स डिस्टेंस है दोस्तों, इस पर काम चल रहा है। तो इनको हम टेन थीटा के बराबर लिख सकते हैं क्योंकि लाल बटे कक्का तो लंब बटे आधार टेन होता है दोस्तों, उस रेशियो से हमने इसकी वैल्यू पुट कर ली इधर। अब आगे ले जाते हैं दोस्तों इसको ई डी। ई डी क्या है दोस्तों, एम मान लिया हमने ई डी को, जो कि ये डिस्टेंस है दोस्तों ई और डी वाली, क्योंकि हमें ये दोनों डिस्टेंस चाहिए। इसके बाद ये बीच वाली तो पता है डी टू है, लेकिन ये दोनों डिस्टेंस निकालनी है, इसके लिए हम कैलकुलेशन कर रहे हैं दोस्तों। इसको हमने ई डी को एम मान लिया है। अब इसमें ई डी कहाँ है दोस्तों, ये रहा ई डी अपना। इस ई डी को हल करते हैं तो ये ऊपर गुना में चल जाएगा ए सी के बटे एल आएगा। इस तरह हमने ई डी निकाल लिए दोस्तों इसकी। अब इसको ए सी जो है, ये ए सी डिस्टेंस कितनी है दोस्तों, इसकी वैल्यू पुट करेंगे। चलिए अब ए सी के लिए चलते हैं। ए सी किस तरह से निकाला है दोस्तों, ए सी निकालने के लिए देखिए ये पहले पता है जैसे डी टू है, लेकिन ये ऊपर वाली डिस्टेंस कितनी है, ये नीचे वाली कितनी है, इन्हें निकालने के लिए पहले ए सी पे काम करते हैं। अब इसमें ए सी के लिए वो ट्रायंगल वाला फॉर्मूला हमने लगा लिया है ए सी के लिए। अब इसमें देखिए दोस्तों ए सी में क्या है, इसे साफ करते हैं फिर से। ये इसलिए ध्यान से धीरे धीरे बताया जा रहा है दोस्तों, थोड़ा डिफिकल्ट है समझने में। अब देखिए, अब अपने पास ये डिस्टेंस है बीच वाली है, और ये बड़ी वाली डिस्टेंस है, ये बड़ी वाली डी वन और छोटी वाली डी टू है। तो इसे साफ करते हैं फिर से। तो अब हमारे पास दोस्तों ये सिर्फ आधी डिस्टेंस की बात हो रही है ए सी वाली, इसमें मतलब कि डी वन का आधा हिस्सा है, ये फुल डायमीटर इसका आधा हिस्सा है ऊपर डी वन बटे टू कर दिया है इसको, लेकिन जो ये हिस्सा है इसमें से ये भी कटेगा दोस्तों बीच वाला, अब बीच वाले का भी आधा होगा डी टू माइनस टू, इस तरह से अपना ए सी निकल आएगा दोस्तों। चलिए इसे साफ कर देते हैं। अब अपना ए सी निकल आया दोस्तों, इसकी वैल्यू हमने इधर रख दी है डी वन बटे टू माइनस डी टू बटे टू। अब इसको आगे सॉल्व किया दोस्तों, इसका इसमें से दोस्तों एल से एल काट दिया इस तरह से, इस ब्रैकेट में one minus x upon L आया है दोस्तों, और ये सेम समीकरण आगे बढ़ा दिया गया है। अब हम दोस्तों डी वन बटे two minus D two upon two minus X L, इन दोनों का गुना कर देते हैं, इसका और इसका गुना कर दिया है तो हमें ये समीकरण प्राप्त होता है। इसको हमने बराबर एम मान लिया है क्योंकि ये ई डी बराबर एम है ही, पहले से चलता आ रहा है इस तरह से। अब हमारे पास एम निकल आया दोस्तों, अब एम क्या है चलिए देखते हैं। ये एम है दोस्तों, ये डिस्टेंस ई डी वाली जो कि सिर्फ इतनी डिस्टेंस है। अब हमें वो चाहिए और इतनी नीचे है डिस्टेंस सेम, इतना कितना क्रॉस सेक्शन इधर है इसका, इधर इत-, इतना है, तो हमें ये टू एम करनी पड़ेगी जिससे हमारे पास ये दोनों डिस्टेंस आ जाए और बीच वाली डी टू है ही हमारे पास। चलिए इस तरह now two M is equal to, अब हम इसको टू एम ले लेंगे दोस्तों, एम तो ही इसको दो गुना कर दिया है सेम। अब two M plus D two जो मैंने बताया था डी एक्स डायमीटर की full length two M plus D two है दोस्तों, उसको आगे सॉल्व करते लाए हैं। इधर टू एम करने से दोस्तों ये जो नीचे बटे में टू टू हैं ये सारे कट जाएँगे, टू एम हो जाएगा, तो इसमें ये बचेगा two M plus D two कर देंगे दोस्तों, ये अपना टू एम है और इसमें डी टू जोड़ दिया है, तो हमारे पास ये टोटल डी एक्स लेंथ आ गई है, जो कि उस डी एक्स, एक्स डिस्टेंस पर जो डायमीटर है वो है two M plus D two, ये डायमीटर आ गया। This is the diameter of elementary strip D X. चलिए दोस्तों हमें डायमीटर मिल गया फाइनली। अब दोस्तों हम एरिया ऑफ एलिमेंट्री स्ट्रिप, उस स्ट्रिप का एरिया कितना, उस क्रॉस सेक्शन का एरिया कितना होगा दोस्तों एक्स डिस्टेंस पर ए एक्स, ए एक्स। तो एरिया निकालने के लिए वृत्त, वृत्त का एरिया निकालने के लिए दोस्तों हमें पता है formula pi by four D square होता है, तो ये फॉर्मूला लगा दिया इसमें।
अब दोस्तों इसमें डी की वैल्यू पुट कर दिए यहाँ, जो कि आपने देखी होगी पिछले इस समीकरण से आई है। इसको शॉर्ट कर लिया दोस्तों, एक्सएल कॉमन ले लिए इसमें से, और ये डी वन और डी टू अलग अलग बचे हुए हैं। इस तरह से दोस्तों ले लिया है। अब इस वैल्यू को हम के मान लेते हैं दोस्तों, एल को इसके नीचे ले आएँगे और इस टोटल वैल्यू को के मान लिया है, इस टोटल वैल्यू को। Let's K is equal to bracket में D one minus D two बटे एल। इससे हमारी ये समीकरण थोड़ी शॉर्ट हो जाएगी, सेल करेंगे। Then area is pi by four bracket में D one minus K X का whole square. We know that, हम जानते हैं दोस्तों stress is equal to force upon area. अब फोर्स या लोड कितना है दोस्तों, पी, एरिया हमने निकाल लिया है, ये एरिया है, इसको बटे में नीचे रख दिया है। अब इसको आगे सॉल्व करते हैं दोस्तों, ये फोर को ऊपर ले जाएँगे तो ये हो जाएगा फोर पी बटे पाई ब्रैकेट में D one minus K X का स्क्वायर। इसे साफ करते हैं दोस्तों इस तरह से। स्ट्रेस बटे ई, ये हमारा स्ट्रेस निकल आया दोस्तों। हम जानते हैं स्ट्रेन क्या होता है, स्ट्रेस बटे ई। तो इसमें हमने दोस्तों इस समीकरण में ई और ऐड कर दिया है एक्स्ट्रा, यहाँ जो ये पूरा स्ट्रेस है बटे ई उसमें लगा दिया है, तो हमें स्ट्रेन प्राप्त होगी दोस्तों। स्ट्रेन क्या है, चेंज इन डायमीटर बटे ओरिजिनल डायमीटर। हम जिस डायमीटर पर काम कर रहे हैं एक्स डिस्टेंस पर, वहाँ कितना स्ट्रेस और स्ट्रेन जनरेट होगा दोस्तों, वो हमने निकाल लिया है। So small deformation in elementary strip is, ये आपने जो डेल से प्रदर्शित किया दोस्तों, ये चेंज इन डायमीटर है। फोर पी ये डी एक्स को ऊपर लिया है इधर, इसको इंटीग्रेशन करने के लिए डी एक्स जो कि ये डिफरेंशियल एलिमेंट है दोस्तों, बटे पाई ब्रैकेट में D one minus K X का square into E. Total deformation कितना होगा दोस्तों, ये थोड़ा सा डिफॉर्मेशन है। अब फुल लेंथ में कितना डिफॉर्मेशन होगा दोस्तों, ये सिर्फ डी एक्स डिस्टेंस की बात हो रही है, तो उसकी पूरी लेंथ है दोस्तों एल, तो उसमें फुल लेंथ में डिफॉर्मेशन होगा del L is equal to zero से एल लिमिट लगा दिए और इसमें ये डिफॉर्मेशन रख दिया, स्मॉल डिफॉर्मेशन। इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो हमें फुल डिफॉर्मेशन प्राप्त हो जाएगा। Now total deformation to conical bar या shaft में कितना होगा दोस्तों, अब हम इसमें इस समीकरण को आगे बढ़ाएँगे दोस्तों, डेल की वैल्यू इधर पुट कर दी हमने, इसका इंटीग्रेशन करेंगे दोस्तों। इसका इंटीग्रेशन करते हैं, इसको वन अपॉन जो ये है D one minus K X, ये वैल्यू है, इसको एक्स मान के इसका इंटीग्रेशन कर दिया दोस्तों। अब हमारे पास के एक्स बचता है, इसको अगले सम, अगले पेज में ले जाया गया है दोस्तों। इस तरह कर दिया है इसका इंटीग्रेशन, यहाँ तक हो गया है इतना। अब लास्ट बचता है ये के एक्स, इसका डिफरेंशियन, डिफरेंशिएशन कर देते हैं दोस्तों, जो कि माइनस के हो जाता है। इस तरह इसका इंटीग्रेशन हो गया है दोस्तों, ये इसका इंटीग्रेशन हो गया। अब आगे इसकी लिमिट पुट कर देंगे और फाइनल हमें वैल्यू प्राप्त हो जाएगी। इधर देखिए दोस्तों, हमने लिमिट यूज़ कर ली है, पहले बड़ी लिमिट, बाद में से उसमें से छोटी लिमिट को घटा दिया जाता है। इस तरह हमें वैल्यू प्राप्त हो जाती है। अब इस समीकरण में हम k की वैल्यू पुट कर देंगे, जो कि हमने k की वैल्यू मानी थी D one minus D two बटे एल। अब इस तरह से जहाँ जहाँ k है वहाँ वहाँ इस वैल्यू को पुट कर देंगे। अब यहाँ यहाँ देखिए दोस्तों, एक तो अपने पास के था इधर इधर, तो यहाँ हमने वैल्यू पुट कर दी इसकी, और एक के था इधर, तो इधर वैल्यू पुट कर दी दोस्तों इसकी। तो हमें फाइनल वैल्यू प्राप्त होती है इस तरह से, फोर पी एल बटे पाई ई ब्रैकेट में D one minus D two और इसके गुना में बड़ा bracket one upon D two minus one upon D one. इस तरह से हमें वैल्यू प्राप्त होती है। इसको आगे सॉल्व करते हैं दोस्तों, इनका एलसीएम ले लिया है, इस प्रकार सॉल्व करते हैं तो इनका एलसीएम आ जाता है, ये, ये सॉल्यूशन आता है इसका एलसीएम लेने के बाद, तो इससे ये दोनों वैल्यू कट जाती है। अब यहाँ L is equal to L लिख रखा है दोस्तों, क्योंकि आपने कहीं देखा होगा कहीं स्मॉल एल है कहीं कैपिटल एल है, इसका मतलब वही लेंथ से है दोस्तों, change in length del small L लगा हुआ है जहाँ, तो ये एल एल सेम है पूरी समीकरण में आप देख सकते हैं। तो हमें फाइनल वैल्यू प्राप्त होती है ये del L is equal to four P L बटे pi E D one D two. जो भी आपको पढ़ाया जा रहा है उसके सारे नोट्स भी आपको उपलब्ध कराए जा रहे हैं दोस्तों, आप चाहें तो इन्हें डाउनलोड या कॉपी करा सकते हैं। वीडियो दोस्तों के साथ शेयर करें, आपके शेयर के बिना हमारे चैनल ग्रो करना बहुत मुश्किल है। बहुत बहुत धन्यवाद।